19 साल की ankita bhandari जब अपने घर से वो पहाड़ की बेटी निकली होगी तो उसकी आंख में जरूर ये सपने होंगे कि वो जीवन में कुछ बनकर दिखाएगी। वो एक रिजॉर्ट में काम करने गई जो पुलकित आर्या, जो कि विनोद आर्या पूर्व मंत्री भाजपा की उत्तराखंड सरकार में उनके सुपुत्र हैं, उनका था। वहां पर पुलकित आर्या ने अंकिता को जोर जबरदस्ती करी देह व्यापार करने के लिए। जब उसने मना किया तो पुलकित आर्या सत्ता में के नशे में डूबे हुए पुलकित आर्या ने उसको नहर से फेंक कर उसकी हत्या कर दी गई। एक्शन लिया गया। जब छह दिन तक अंकिता मिली नहीं और जनाक्रोश अपनी चरम सीमा पर पहुंचा। आज सवाल यह है कि जब अंकिता के साथ ऐसा होता है तो उसके पीछे भाजपा के नेता या उनके परिवार का नाम क्यों आता है, और क्या यह पहली बार किसी भाजपा नेता का नाम आ रहा है? पिछले 48 घंटे में उत्तर प्रदेश के भाजपा के एमएलए छोटेलाल वर्मा का नाम सामने आया है, लक्ष्मीकांत वर्मा उनके पुत्र का नाम सामने आया है, महिला के साथ शारीरिक शोषण और दुराचार और जान से मारने की धमकी देने के बारे में। इससे पहले चाहे वो कुलदीप सिंह सेंगर हो, चाहे वो चिन्मयानंद हो, और चाहे वो शाहडोल के भाजपा के नेता हो, या गुजरात के अर्जुन सिंह चौहान हो, या कर्नाटक के वो हों मंत्री जो जिनकी सीडी तक निकल आई थी, वो नौकरी का झांसा देकर महिला के साथ शोषण कर रहे थे। ऐसा क्यों है कि इन bjp के मंत्रियों को, इनके विधायकों को, इनके सांसदों को, इनके परिवार के सदस्यों को लगता है कि औरत के साथ ये ऐसा कर लेंगे और इनका राजनीतिक संरक्षण होता रहेगा? ये अपने आप में एक सोचने की बात है। और अंत में हमारे सिर्फ दो सवाल हैं कि जब अंकिता की मौत को लेकर यह देश आशंकित था और शोक में डूबा हुआ था, तब स्मृति ईरानी फोटो लगाकर पूछ रही थी, मेरी रसोई में क्या पक रहा है? मुझे नहीं पता आपकी रसोई में क्या पक रहा है, लेकिन इस देश की बेटियों के मन में, दिमाग में और दिल में आशंका और भय है, उस पर चुप्पी तोड़िए। और देश के प्रधानमंत्री जी, अगली बार जब लाल किले की प्राचीर से बात करिएगा ना, तो जरूर सोचिएगा कि इस देश की बेटियों के साथ आपके भाजपा के नेता ऐसा दुराचार क्यों कर रहे हैं। इन सब चीजों का जवाब चाहिए।